NDA की जीत को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बड़ा बयान जारी किया है और उन्होंने आज अपना बयान दिया है। ये बयान महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि Bihar में NDA ने सीट शेयरिंग का जो फॉर्मूला है वो पेश कर दिया है, जो 17-17 सीट जे JDU और बीजेपी, कुछ सीटों पे ram vilas paswan की पार्टी और कुछ पर Kushwaha की पार्टी का जो निर्णय हुआ, उसके बाद नीतीश कुमार ने आज बड़ा बयान जारी किया कि Bihar में NDA की जीत होगी और 2019 में प्रधानमंत्री Narendra Modi बनेंगे। तो 2019 की जीत को अपनी गारंटी दे रहे हैं नीतीश कुमार और कह रहे हैं कि 2019 में जो NDA की जीत होगी वो उम्मीद से बेहतर होगी। तो आप समझ सकते हैं कि इसका मतलब है नीतीश कुमार पूरे कॉन्फिडेंस हैं और वो राहुल गांधी और तेजस्वी यादव और Lalu Yadav को करारा जवाब दे रहे हैं, जो उनको चुनौती दे रहे हैं। राहुल गांधी को भी समझना चाहिए कि नीतीश कुमार पूरे मजे हुए खिलाड़ी हैं राजनीति के और उन्हें राजनीति का बहुत बड़ा अनुभव है और उनकी छवि बहुत ही एक अच्छे राजनेता के रूप में है। तो JDU की जो Bihar में पार्टी है, जिसका गठबंधन बीजेपी से बहुत सालों से है, लेकिन बीच में गठबंधन टूट गया था। फिर नीतीश कुमार को जब RJD का भ्रष्टाचार पता चला तो उन्होंने बीजेपी फिर से गठबंधन कर दिया बीजेपी के साथ। अब उन्होंने ये बयान दिया है कि 2019 में को बीजेपी की जीत पक्की है और NDA की जीत पक्की होगी। तो ये बात अब समझ में आती है, कांग्रेस Bihar में बहुत ही खस्ता हाल है। Congress party के जो वहाँ के अध्यक्ष हैं उनसे ही वो खुश नहीं हैं। और रही बात अब सबसे बड़ी पार्टी जो अपोजिशन में है, Lalu Yadav की पार्टी RJD. RJD का पारिवारिक कलह एक बार खुल के सामने आ गया है। उनके बड़े बेटे Tejpratap Yadav, कुछ छः महीने पहले शादी होती है उनकी ऐश्वर्या राय से, लेकिन अब जो उनको पता चला है कि उनसे बदला लिया गया, वो अपने परिवार के खिलाफ बगावत कर बैठे हैं और उन्होंने कहा है कि ये मेरे खिलाफ साजिश थी और उनका ये आरोप अपने छोटे भाई तेजस्वी यादव और मीसा भारती की ओर जाता है कि जिन्होंने अपने चाल के अंतर्गत शायद अपने लोगों को उनसे शादी कराई थी, या तो वो नहीं चाहते थे कि Tejpratap Yadav तेजस्वी यादव के खिलाफ बगावत करे, क्योंकि पहले से ही ये बात सामने आ रही थी कि RJD में दोनों भाइयों के बीच अनबन है, क्योंकि छोटे भाई को बड़ा कद दिया गया, उप मुख्यमंत्री बनाया गया और बड़े भाई को एक कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा दिया गया। जब भी कोई डिसीजन होता है पार्टी में, प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है, तो तेजस्वी यादव को आगे किया जाता है और लालू के बड़े बेटे को किनारा किया जाता है। तो जब उन्होंने ये बात समझी कि ऐश्वर्या राय उनको दम घोट रही है और वो घुट घुट के जीने से बढ़िया है कि ये तलाक दे दें, और आज वो Lalu Yadav से मिले। Lalu Yadav रांची के जेल में हैं और उन्होंने कहा कि भाई अब Modi भी अगर बोले सुलह करने की कोशिश करें तो हम उसको नहीं मानेंगे। वैसे बात तब याद आती है कि जब कुछ समय पहले Tejpratap Yadav ही कुछ ऐसे बयान दे रहे थे कि हम तो Modi की चमड़ी उधेड़ दूंगा, तो ऐसा बयान देने वाले Tejpratap Yadav खुद फंस गए हैं। अब उनकी ही पर्सनल लाइफ की चमड़ी उधेड़ी जा रही है और लोग बोल रहे हैं, कटाक्ष कर रहे हैं कि आप महागठबंधन बनाने वाले सबसे पहले और हमेशा महागठबंधन पर बात करने वाले Lalu Yadav, अब उनके परिवार में ही दो भाइयों में ही गठबंधन नहीं हो रहा है, तो ये कितनी बड़ी विडंबना है। देखिए, Lalu Yadav का बड़ा बेटा Tejpratap Yadav, उसका एक साल भी शादी नहीं चल रही और वो खुलेआम पर बगावत कर रहा है कि ये परिवार ने मेरे खिलाफ साजिश की है और हम, हमें घो-, दम घोटा जा रहा था हमारा, अब हम तलाक देते हैं, तलाक की अर्जी दे दी गई है। और वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव जो बहुत बार हल्ला मचाते थे Kushwaha को लेकर, नीतीश कुमार को लेकर, महागठबंधन की बातें करते थे, और लेकिन अब इनका पारिवारिक कलह भी इनको बहुत नुकसान करेगा क्योंकि चुनाव आने वाले नज़दीक हैं और Bihar में जिस तरीके से अपोजिशन पार्टी या महागठबंधन में फूट पड़ी है, पारिवारिक फूट बहुत बड़ी होती है। जिस तरीके से पारिवारिक फूट के कारण Uttar pradesh में एसपी समाजवादी पार्टी टूट पड़ी है, तो ये Uttar pradesh और Bihar बहुत बड़ा मायना रखता है, एक सवा सौ सीट से ज़्यादा यहाँ पे ज़्यादा सीटें हैं और आप लगा सकते हैं कि अगर इतनी ज़्यादा सीटें दो राज्यों में हैं और वहाँ की प्रमुख दो विपक्षी पार्टियाँ टूट चुकी हैं, पारिवारिक कलह, छोटे भाई शिवपाल यादव ने अलग पार्टी बना ली और Akhilesh Yadav से वो नाराज़ हैं और उनकी अलग पार्टी में उनकी छोटी बहू रेणुका यादव खुलेआम पर बगावत कर रही है Akhilesh Yadav के खिलाफ। तो Akhilesh Yadav यूपी में पारिवारिक कलह से परेशान हो चुके हैं, वहीं Bihar में यहाँ पे RJD और Lalu Yadav की पार्टी का और परिवार का जो कलह है उसका पतन का कारण बन रहा है। तो यहाँ पे बीजेपी और जो NDA का है और जो Modi का पक्ष है वो बहुत पलड़ा भारी है और इससे 2019 की संभावनाएं बहुत ही अच्छी बनती जा रही हैं। जैसी सब जैसे विरोधी लोग बीजेपी में फूट डालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनके घर में ही फूट पड़ चुकी है। लोग, एक कहावत है कि आप अगर किसी दूसरे के लिए कांटे बोओगे तो तुम्हें भी वो कांटे का सामना करना पड़ेगा। तो ये बात अब पक्की हो चुकी है कि Uttar pradesh और Bihar में दोनों बड़ी अपोजिशन पार्टियां पारिवारिक कलह के कारण अब बर्बाद होने के कगार पे हैं। और वहीं अब नीतीश कुमार का जो बयान आया है कि हम जीत जाएंगे, तो ये जीत पक्की करने का एक बड़ा कारण ये भी है जीत पक्की का कि जो जीत के लिए आश्वस्त इसलिए है क्योंकि अपोजिशन पार्टी वाले बीजेपी को हराने में उनका माइंड नहीं जा रहा, अब वो अपने पारिवारिक कलह में ही फंस चुके हैं। आज इतना बड़ा घटनाक्रम हुआ, हर कोई ये बात कर रहा है कि Tejpratap Yadav का तलाक हो गया, क्या हो गया अचानक, तो किसी को यकीन नहीं हो रहा कि कोई कुछ समय पहले लोग सोच रहे थे कि क्या एमबीए की लड़की हुई है, शायद वो चुनाव लड़ेगी और तेज प्रताप को आगे करके उसके भाई के विरुद्ध वो करेगी, लेकिन तेज प्रताप खुद ही फंस चुके हैं और तेज प्रताप ने मोर्चा खोल लिया है अपने परिवार के खिलाफ वहीं यूपी में। तो बीजेपी का जो बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग बेल्ट है जहां से ज़्यादा सीटें जीत सकते हैं, विरोधी पारिवारिक कलह के कारण बर्बाद होने पार्टियां क्षतिग्रस्त दो फाड़ हो गई हैं। और ये उम्मीद की जा सकती है कि ऐसा कयास लगाए जा रहे हैं कि Bihar में RJD में दो फाड़ होने की संभावनाएं हैं। अगर तेज प्रताप तेजस्वी यादव में और मनमुटाव होता है, क्योंकि अभी तो चलो तलाक की बात है, लेकिन कुछ समय बाद ऐसा हो सकता है कि पार्टी में दो अलग-अलग दल बन जाएं, तेज प्रताप और तेजस्वी, तो इसका फायदा बीजेपी और NDA को मिलेगा। इसी वजह से नीतीश कुमार ने आज जो बयान दिया है कि NDA की जीत पक्की होगी और उम्मीद से बेहतर होगी, तो ये उम्मीद इसी पे है क्योंकि अपोजिशन पार्टी बहुत ही वीक होती जा रही है और राहुल गांधी भी अब ऐसे बयान दे रहे हैं, कभी मैं कंफ्यूज हो गया, तो धीरे-धीरे Congress party के सारे नेता इस टाइप के बयान दे रहे हैं, तो उनके ही खिलाफ ये मामला हो जा रहा है। तो आज के नीतीश कुमार के बयान से यही निष्कर्ष निकलता है कि Uttar pradesh और Bihar में, जो Bihar भी बहुत बड़ा ज़्यादा सीटें हैं और वहाँ NDA स्ट्रॉन्ग है, इस वजह से उन्होंने कहा कि हम यहाँ पे जीतेंगे और Lalu Yadav का पारिवारिक कलह आपके सामने है। तो Bihar यूपी में अगर बीजेपी की मजबूती का सबसे बड़ा कारण है उसका अपोजिशन में पारिवारिक कलह।